Assalamu alaikum. Welcome back to my YouTube channel. Today we are going to discuss the effect of light on animals. Light basically animals को फोर वेज से इफ़ेक्ट करती है, metabolism, pigmentation, movement and photoperiodism. First one है metabolism. Metabolism क्या होता है? जितनी भी केमिकल एक्टिविटीज़ हो रही हैं हमारी बॉडी में उन्हें हम metabolism कहते हैं, ठीक है। अब मेटाबॉलिक रेट जो है वो हर एनिमल का डिफरेंट होता है और इस मेटाबॉलिक रेट पे लाइट का बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट होता है। कैसे? हीटिंग की वजह से, ठीक है। लाइट इनडायरेक्टली रिलेट किससे कर रही है? टेम्परेचर से। टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो हीटिंग इफेक्ट होगा टिश्यूज से, और इसके साथ साथ आयोनाइजेशन ऑफ प्रोटोप्लाज्म को भी लाइट जो है वो इफ़ेक्ट करती है। जितनी ज़्यादा लाइट इंटेंसिटी होगी उतनी ज़्यादा एंजाइमेटिक एक्टिविटी होगी, ठीक है। और मेटाबॉलिक रेट और डिग्री सॉल्युबिलिटी ऑफ सॉल्ट्स protoplasm में उतनी ही ज़्यादा होगी। अगर Animals को कम लाइट मिलेगी, फॉर एग्जांपल जो केव्स में रहते हैं उनका मेटाबॉलिक रेट स्लो होगा और वो स्लो मूविंग होंगे, ठीक है। यानी मेटाबॉलिक रेट का इफेक्ट किस पे है? Movement पे भी है। अगर मेटाबॉलिक रेट स्लो है तो स्लगिश होंगे, सुस्त होंगे, ठीक है। इस तरह अगर हमारे पास एक एग्जाम्पल है सैमन लार्वा की, उसकी डेवलपमेंट सिर्फ तब होगी जब सफिशेंट सनलाइट होगी। अगर सनलाइट नहीं है तो उनकी डेवलपमेंट नॉर्मली नहीं होगी और उनकी डेथ हो जाएगी। ये जो आपको अपर राइट कॉर्नर में नज़र आ रही है ना, सैमन लार्वा है, ठीक है। इन कंट्रास्ट माइटिलिस लार्वा की अगर हम बात करें तो अगर उसको हम लाइट देंगे तो उसकी ग्रोथ नहीं होगी। उसकी ग्रोथ बेस्ट तब होगी जब हम उसको डार्कनेस में रखेंगे। दोनों अपोजिट हैं क्योंकि हर एनिमल लाइट रिक्वायरमेंट्स डिफरेंट हैं। उसके बाद Pigmentation. अब पिगमेंट्स जो हमारी बॉडी में बनते हैं, जैसे हमने प्लांट्स में बात की क्लोरोफिल की कि उसकी प्रोडक्शन डायरेक्टली लिंक किससे कर रही है? लाइट से। इस तरह एनिमल बॉडी में जितने पिगमेंट्स होते हैं, स्किन में पिगमेंट्स होते हैं ना, वो भी डायरेक्टली रिलेट कर रहे होते हैं सनलाइट से कि कितनी देर के लिए एनिमल सनलाइट में एक्सपोज होता है, ठीक है। स्किन कलर वगैरह भी जो है उसका भी इफ़ेक्ट, वो भी इफ़ेक्ट होता है लाइट से। अब जो Animals केव्स में रहते हैं उनमें Pigmentation नहीं होती क्योंकि वो लाइट रिसीव नहीं कर रहे हैं या बहुत लिटिल लाइट रिसीव कर रहे हैं। अगर वो लॉन्गर टाइम के लिए हम उनको केव से निकाल के ओपन एयर में रख दें तो उनमें भी Pigmentation शुरू हो जाएगी। अब ह्यूमन की एग्जांपल लेते हैं। ह्यूमन जो ट्रॉपिक्स में रहते हैं वो डार्क होते हैं एज़ कंपेयर टू जो कोल्ड रीजन्स में रहते हैं, ठीक है। अब कुछ एनिमल जो हैं वो कलरेशन, उनकी स्किन कलर इस तरह होती है जो बैकग्राउंड से रिजेंबल करती है, जिसको हम प्रोटेक्टिव कलरेशन कहते हैं, ताकि वो खुद को प्रोटेक्ट कर सकें। जैसे पोलर बेयर है, पोलर फॉक्सेस हैं, ये चूँकि स्नो पे रहते हैं तो इनका कलर भी वाइट होता है। यहाँ पे देखें ना, ये पोलर बेयर है हमारे पास, वो बिल्कुल वाइट इन कलर है। इसके अलावा कुछ ऐसे इंसेक्ट्स हैं, फिशेज़ हैं, लिजर्ड्स हैं जो अपना कलर चेंज कर लेते हैं। जि-, जिस तरह का इन्वायरमेंट होता है उसके लिहाज से वो अपना कलर जो है वो चेंज कर लेते हैं। इस तरह उनकी भी प्रोटेक्शन होती है। जैसे हमारे पास ये कैमिलियन की एग्जांपल है, ठीक है, ये अपना colour with in minutes change करता है, ठीक है। और जि-, जिस तरह का इसका सराउंडिंग का इन्वायरमेंट होता है उस तरह का ये अपना कलर बना लेता है बॉडी का। Third one is the movement. Movement पे भी लाइट का इफेक्ट होता है, ठीक है। और जो animals की Movement होती है इन रिस्पेक्ट टू सनलाइट, उसे हम phototaxis कहते हैं। अगर टुवर्ड्स द सनलाइट होगी तो इसे हम पॉजिटिव phototaxis कहेंगे। अगर अवे फ्रॉम द सनलाइट होगी, जैसे बैट्स वगैरह हैं, तो उसे हम नेगेटिव phototaxis कहेंगे। अच्छा, उसके बाद लाइट क्या करती है, कंट्रोल करती है वेलोसिटी ऑफ Movement, यानी स्पीड कितनी है Movement की, तो उसको हम photokinesis कहते हैं। जैसे ब्लाइंड लार्वा जो है मसल क्रैब्स, वो फास्टर मूव करते हैं अगर सनलाइट को, सनलाइट उनको दी जाए तो। अगर सनलाइट नहीं होगी तो वो स्लोली मूव करेंगे। इस तरह सनलाइट क्या कर रही है, वेलोसिटी ऑफ Movement को इंक्रीज़ कर रही है। इस फिनोमिना को हम क्या कह रहे हैं, photokinesis. अब कुछ animals ऐसे हैं कि उनकी सारी बॉडी मूव नहीं करती इन रिस्पांस टू सनलाइट, बल्कि कुछ हिस्से मूव करते हैं। जैसे यूग्लेना है तो उसका सिर्फ फ्लेजेलम मूव करता है, ठीक है, जिसे हम phototropism कहते हैं। तीन डिफरेंट टर्म्स हमने पढ़ी हैं, ठीक है। अच्छा, उसके बाद क्या होता है, लाइट जो है वो लिंक कर रही होती है डायरेक्टली ब्रीडिंग एक्टिविटीज़ के साथ। कुछ ऐसे animals हैं उनको हम लाइट देंगे तो ब्रीडिंग एक्टिविटीज़ इनिशिएट होंगी, लाइट नहीं, लाइट नहीं होगी तो ब्रीडिंग नहीं होगी। जैसे कि विंटर में शॉर्टर पीरियड होता है इल्यूमिनेशन का, photoperiodism जिसको हम कहते हैं, वो शॉर्ट होता है, शॉर्ट डे लेंथ होती है, तो ब्रीडिंग जो है वो स्टार्ट नहीं होती। लेकिन कुछ ऐसे animals भी हैं जो शॉर्ट डे animals हैं, जैसे गोट है, शीप है, डियर है, ठीक है। इन्हें सेक्सुअल एक्ट ये तब करेंगे जब हम इनको शॉर्ट डे लेंथ में एक्सपोज करेंगे, यानी विंटर्स में। Photoperiodism, photoperiodism आपको मैंने कल भी बताया था कि क्या होता है। Photoperiodism जो है ना, वो टाइम जिसमें ऑर्गेनिज्म एक्सपोज है सनलाइट, यानी हमारा दिन का टाइम, ठीक है। अच्छा, ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है डिफरेंट एक्टिविटीज़ में, जैसे डेवलपमेंट ऑफ गोनेड्स में, मॉल्टिंग में, माइग्रेशन में, डेपोजिशन वगैरह में, क्योंकि जो डिफरेंट एक्टिविटीज़ की टाइमिंग है ना वो डिपेंड करती है लाइट पे। और जो हम हमारे animals और प्लांट्स का जो इनर क्लॉक होता है, यानी हम जिस तरह से काम करना होता है, इनर हमारा सेट हुआ होता है, उसे हम बायोलॉजिकल क्लॉक कहते हैं। और बायोलॉजिकल क्लॉक पे लाइट का बहुत ज़्यादा इफेक्ट होता है, ठीक है। इसके अलावा पीरियड जो है वो हाइपोथैलेमस पे भी एक्ट करता है। ये बायोलॉजिकल क्लॉक की वजह से ही होता है कि जब हम किसी ऐसे कंट्री में जाते हैं जिनकी रूटीन हमारी रूटीन से या जिनकी टाइमिंग हमारी रूटीन से टोटली डिफरेंट होती है, तो हमारा बायोलॉजिकल क्लॉक सेट होने में कुछ टाइम लगता है, ठीक है। तो सो लाइट जो है वो डिफरेंट फोर वे से animals पे अफेक्ट करती है।